So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब? तो फ्रेंड आज के वीडियो में आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। तो फ्रेंड प्रीवियसली मैंने एक वीडियो डाला था e challan से रिलेटेड, उसमें काफ़ी सारे लोगों की ये क्वेश्चन आए कि भाई अगर e challan की जो लिमिट होती है, मीन्स अगर हम e challan हमारे गाड़ी पे आ चुका है तो अगर हम उसे पे करें ही नहीं तो क्या होगा और क्या होता है, इसके बारे में एक वीडियो बनाओ और हमें डिटेल में बताओ। तो आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक पे होने वाला है और हर किसी को ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आज के डेट में जो मैक्सिमम है, पहले तो फिजिकली चालान होते थे, लेकिन आज के डेट में फिजिकली चालान बहुत मिनिमम हो गए हैं, लेकिन e challan काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं, क्योंकि आप सिग्नल ब्रेकिंग करते हो या एक्स वाई जेड जो भी करते हो तो कई जगह कैमराज यूज़ होते हैं, उससे आपकी इमेज क्लिक कर सके एज अ एविडेंस और आपको e challan भेज दिया जाता है। अब कई सारे लोगों को आ जाता है चालान, लेकिन वो भरते ही नहीं है। लेकिन ये जानना ज़रूरी है कि अगर हम नहीं भरे तो हमें क्या नुकसान हो सकता है और क्या होता है, इसके बारे में आज का वीडियो है और आज के वीडियो में मैं इन डिटेल बात करने वाला हूँ। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब फ्रेंड यहां से वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको मैं बता रहा हूं जो कि आपको समझना और जानना बहुत ज़रूरी है। अब e challan में फ्रेंड आपने देखे होंगे, अगर आपको कोई एसएमएस आता है e challan का कि आपके ये व्हीकल के आपके ये जो रूल है वो आपने ब्रेक किए हो या एक्स वाई जेड जो भी, इतने का आपको चालान हुआ है और ये जो चालान है वो आपको 15 डेज़ के अंदर पे करना है। ऐसा आपको बहुत बार मैसेज आया होगा, एसएमएस आया होगा और बहुत सारे लोग जो अभी व्यूअर्स अभी देख रहे हैं और उन्हें पता भी होगा कि इस तरह का एसएमएस आता है, आपको 15 डेज़ का टाइम दिया जाता है कि 15 दिन में आपको चालान पे करना है ऑनलाइन मेथड से। अब अगर 15 दिन भी हो जाए, आप ये ऐसे ढीठ इंसान हो कि आप सोच रहे हो कि मैं भरूंगा ही नहीं, लाइफ टाइम मेरी गाड़ी पे चालान रहे तो रहे लेकिन मैं भरूंगा नहीं, तो अगर ऐसा है तो उसके ऊपर मैं बात करता हूं कि 15 दिन का आपको टाइम दिया है, आपने 15 दिन में चालान नहीं भरे, उसके बाद आपको 20 दिन तक भी वो हो जाता है। मीन्स अगर 20 दिन भी आपका हो गया, उसके बाद महीना भर भी हो गया तो भी चलो ठीक है, लेकिन अगर उसके ज़्यादा लिमिट हो जाती है, लाइक डेढ़ महीने तक आपने वो चालान नहीं भरे, तो उसी चालान को, जितने का भी आपका चालान है उसी चालान को कोर्ट में भेज दिया जाता है। अब ये क्या कंसेप्ट है इसके बारे में बात करता हूँ। पहले जो चालान आया था वो आपके जो भी महाराष्ट्र ट्रैफिक पुलिस है या फिर जो भी आपके जहां भी जिस भी स्टेट की ट्रैफिक पुलिस है उनके ऑफिशियल साइट पे रहता है, मीन्स वहां से आप उस चालान को पे कर सकते हो। लेकिन अगर आप इतने ढीठ हो कि अगर आप 15 दिन में, 20 दिन में, महीना भर में भी अगर वो चालान को क्लियर नहीं कर रहे हो तो कुछ टाइम बाद हो सकता है ये लिमिट अप डाउन भी हो सकती है। मैं यहाँ डेढ़ महीना बोल रहा हूँ, ये हो सकता है 2 महीने या 3 महीने बाद भी आपका कोर्ट में ये चालान जाए, ये डिफर कर सकता है स्टेट वाइज या जो भी आपके सिटी वाइज। तो अगर ऐसा है, अगर आपका चालान अगर आप नहीं भरते हो तो ये जो चालान है डेढ़ महीना, 2 महीने या 3 महीने बाद कोर्ट में भेज दिया जाता है। अब यहाँ कंसेप्ट बिगड़ गया है। अब जो भी चालान है, आपको एक मैसेज आता है कि आपका जो भी पेंडिंग चालान था वो कोर्ट में भेज दिया गया है और वहां से आपको एक नोटिस आता है, आपको एक एसएमएस आता है कि आपका जो भी चालान है आप कोर्ट में विजिट करिए और उस चालान को पे करिए।
तो मीन्स अब आपका मेथड जो है वो चेंज हो गया। अब आपको जो चालान है वो कोर्ट में जाके ही भरना पड़ेगा। अब जो भी चालान भरना है आपको कोर्ट जाना पड़ेगा, वहां पे उस चालान को पे करना पड़ेगा। अब बहुत से लोग ये है कि वो भी इस चीज़ को इग्नोर करते हैं कि कोर्ट में भी चालान चला गया तो भी इग्नोर करते हैं। तो आपको एक बार एसएमएस आएगा, उसके कुछ टाइम बाद आपको दूसरा एसएमएस आएगा कि आपका चालान कोर्ट में है, आप विजिट करिए, उसे पे करिए। तीसरी बार आएगा, और ऐसा अगर आप तीनों बार इग्नोर करते हैं तो अब उसकी वसूली कहाँ से होंगी इसके बारे में बात करता हूँ। ज़रूरी नहीं है अब आप बोलेंगे यार हो गया, मैंने इग्नोर कर लिया, अब तो कोई एसएमएस ही नहीं आ रहा, जान दो मैं सब बात टल गई, लेकिन टली नहीं है। अभी कहाँ से वसूली होंगी इसके बारे में बात करता हूँ। अब आपने पूरा इग्नोर कर दिया, ना तो आपने ई चालान भरा, ना तो कोर्ट में आपने गए, कुछ भी नहीं करे, तो भी आपकी गाड़ी पर अभी चालान पेंडिंग है। अब वो उसकी वसूली कहाँ से होंगी इसके बारे में बात करता हूँ। अब फ्रेंड क्या है, हर एक गाड़ी है, आप उसका इंश्योरेंस भी कराते ही हो, जो भी डॉक्यूमेंट है आप अपने क्लियर रखते ही होंगे, इंश्योरेंस जो आपकी गाड़ी का है वो भी आप कराते ही होंगे। तो अब जब भी आप आगे इन फ्यूचर आपके कार का या जो भी जिस भी गाड़ी पे चालान हुआ है जिसे आप इग्नोर कर रहे थे, अब उसी जब भी गाड़ी का आप इंश्योरेंस पॉलिसी कराओगे, मीन्स बीमा अगर आप कराओगे आपके जो भी कार बाइक एक्सेट्रा जो भी व्हीकल है, फॉर एग्जांपल अगर आपकी गाड़ी का जो इंश्योरेंस है वो 2000 का हो रहा है और आपका जो चालान आया था वो 500 का था, अब आप जब इंश्योरेंस आपकी गाड़ी का कराओगे तो 2000 प्लस 500 जो आपका चालान है वो आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी में ऐड कर दिया जाएगा। मींस अब जो पैसे की वसूली है वो आपके बीमा से यानी आपकी जो कार इंश्योरेंस है, बाइक इंश्योरेंस है, वहां से ली जाएंगी। ये मैं ऐसा एग्जाम्पल कह रहा हूं, चालान कितने का भी हो सकता है आपका। अब जो भी चालान की वसूली है वो इंश्योरेंस पॉलिसी से आपसे ली जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल आपका चालान 500 का है और आपकी जो इंश्योरेंस पॉलिसी है समझ लो ढाई हज़ार की है, तो अब जब आप इंश्योरेंस कराओगे तो ढाई हज़ार अमाउंट दिखाएगा, साथ ही साथ five hundred rupees extra amount आपको दिखाएगा, वो है आपका चालान जो पेंडिंग था, जो आपने नहीं भरे थे। मीन्स अब जो भी चालान की वसूली है वो आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी से ली जाएंगी, क्योंकि आपने उस टाइम इग्नोर किए, लेकिन कहीं ना कहीं से कुछ मेथड होते हैं जहां से आपकी वसूली की जाएगी, कहीं से आप बच नहीं सकते हो। अगर आपने गलती किए हो तो आपको चालान पे करना जरूरी है, उससे आप भाग नहीं सकते हो। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि हम इंश्योरेंस ही गाड़ी का नहीं कराते, तो ठीक है भाई मत कराओ। अगर आपको कभी चेकिंग होती है तो और बड़ा चालान का अमाउंट आपको हो सकता है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप उसे क्लियर करो या मत करो। तो कंक्लूजन इस वीडियो का ये निकलता है कि अभी भी आपको चालान आता है तो आप अपनी गाड़ी के स्टेटस क्लियर रखो। चालान आता है तो आप कुछ टाइम में जल्दी से जल्द उसे पे करो, पंद्रह दिन के अंदर पे करो या महीना भर भी हो सकता है, लेकिन उसके अंदर अंदर आप उस चालान को पे कर दो, अदरवाइज आपको फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये चीज़ प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने के लिए आप तुरंत आपका जो चालान है उसे आप पे कर लो, जल्द से जल्द जितना जो भी पॉसिबल हो आपके तरफ से, उतना आपको क्लियर करना ज़रूरी है। फ्रेंड अगर आपके कोई भी डाउट होंगे इस वीडियो से रिलेटेड, अगर आपके कोई माइंड में एक क्वेश्चन होगा कि एक्स वाई जेड जो भी, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई दूंगा और मैं हर किसी को देता भी हूँ। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।